हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। कैसे हो आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज हम ना मल्टीपर्पज़ ऑर्गेनाइज़र बहुत ही यूज़फुल सा बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने दो पार्ट लिए हैं कपड़े के टेन बाय टेन इंचेस के, इसी के नाप से फोम और कट किया है नॉन वन, और नॉन वन नहीं है तो आप सूट में जो अस्तर यूज़ करते हैं वो कर लीजिए और ऐसे क्विल्ट कर लीजिए। अब देखिए यहाँ से आपको इसे ऐसे फोल्ड करना है और मार्कर से या फिर चौक से आपको मार्क कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने देखिए टू फिंगर पे नीचे मार्क किया है और आपको जो भी शेप अच्छा लगे वो दे सकती है। तो यहाँ पे मैं एप्पल का शेप दे रही हूँ इस तरीके से। और हाँ, आपको ये मार्कर पेन मंगवानी है तो अमेज़ोन पे ये मिलती है। और ये वॉश करने के बाद इसका जो मार्क है वो निकल जाएगा। अब हम इसे शेप जो दिया है वहाँ से कट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने ये शेप दे दिया है और इसी के नाप से हमें दूसरा पार्ट कट कर लेना है। और देखिए यहाँ पे मैंने फोर या थ्री फिंगर पे आप मार्क कर लीजिए, फिर कट लगा लीजिए अगर आपको ऊपर पॉकेट करने हैं तो। तो यहाँ पे हम जिप लेंगे, इसे उल्टा रख के स्टिच कर लेंगे। फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे करनी है प्रेस स्टिच। प्रेस स्टिच करने के बाद जो ऊपर का पार्ट हमने कट किया था उसे उल्टा रखें और स्टिच कर लीजिए। फिर आप यहाँ पे प्रेस स्टिच कर लीजिए और फिर रनर डाल दीजिए जिप के अंदर। और इसे है ना जिप को ऐसे ओपन करके जो रनर का ओपन वाला पार्ट है ना वहाँ से इसे पुश करना है ताकि आसानी से जिप के अंदर रनर चला जाए। अब देखिए ये जो हमारा शेप है उसी के नाप से मैंने नॉन वन कट किया है और हम पूरे राउंड में स्टिच करेंगे। जो एक्स्ट्रा था वो मैंने कट कर लिया है। अब हमें ऐसी छोटी सी स्ट्रिप लेनी है फोर बाय टू इंचज़ की, जिसे हमें यहाँ पे सेंटर में लगाना है। और देखिए दोनों साइड थोड़ा थोड़ा आपको खुला छोड़ना है। खुला छोड़ने के बाद मैंने ये बॉर्डर लिया है। बॉर्डर हमें जो बाकी बचा था शेप में उसी के नाप से लिया है और इसका नाप है three point five by thirty inches. और अब हम थर्टी इंचज़ की जिप लेंगे, इसे उल्टा रखेंगे और सीधी स्टिच कर लेंगे। फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे प्रेस स्टिच करनी है, ठीक है ना। तो ये प्रेस स्टिच हो गई। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ये जो स्ट्रिप है वहाँ पे आपको जोड़ना है। और देखिए ये जिप ऊपर में है वो नीचे की ओर ही रहनी चाहिए। और यहाँ पे कर लीजिए प्रेस स्टिच। देखिए इस तरीके से आपको पूरे राउंड में अटैच करना है। तो ये देखिए हमने ये अटैच कर लिया। अब हम यहाँ पे जोड़ लगाएंगे और फिर प्रेस स्टिच करेंगे, ठीक है। अब हम दूसरा पार्ट लेंगे और हमें ये भी ध्यान रखना है कि हमारा जो जिप वाला पार्ट है वो पॉकेट की साइड ही रहना चाहिए। पूरे राउंड में स्टिच कर लीजिए। अब इसे खोल लीजिए।
और देखिए इसमें फिनिशिंग अच्छी लगे और कवर सिलाई भी लगे, इसीलिए हम क्या करेंगे, नीचे से इस तरीके से आपको दबाते जाना है। देखिए ऐसे नीचे से हमें थोड़ा-थोड़ा लेते हुए पूरे में दबाते जाना है, जिससे ये कवर सिलाई हो जाएगी। और यहाँ पे ऐसे भी आप कर सकते हैं या फिर इस तरीके से प्रेस स्टिच कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पे हमारा मल्टीपर्पज़ ऑर्गेनाइज़र रेडी हो गया है। और आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना, और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।